हेलो फेंड्स आज हम आपको बताएंगे CP plus के DVR को default setting में कैसे करना है मतलब कोई DVR में problem आ रही है कुछ हो रहा है कोई दिक्कत आ रही है तो आपको इसको default कर सकते हैं जिससे में भी कुछ 90% जो problem से solve हो जाती है तो इसके लिए हम जाएंगे main menu में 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 जाने के बाद info info के बाद आप जाएंगे system maintain में उसके बाद ही default ऊपर default set में जाके factory default कर देंगे इसको factory default और यह पूछला यहां पर इसको reset करना है तो okay करेंगे तो इसके बाद यह पूछ रहा है password आप जो पासवर्ड रखा हूँ अपने वह लोगा दीजिए तो reset होने के बाद आपका DVR जैसे new condition में आ जाएगा जब new purchase करते हैं वैसी condition में आ जाएगा जैसे okay और इसके बाद यह यहां से भी restart हो जाएगा DVR यह दिकेंग धिते ही था था जाएगा लगाइगा जाएगा ने एक जाएगा जाएगा तो okay